इसलिए इनका कोई 400 का अकड़ा यह छूने नहीं है। तो पिछले बार से बहतर रिजल्ट रहेंगे कॉंग्रेस के लिए। कि अभी चल रहा है, सोसल मेडिया में चल रहा है और बाकी जगह यह जो राहूल गांधी खटा-खट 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 यह क्या है पहले आप यह बता दें। देख यह खटा-खट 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 यह है कि राहूल गांधी जी का एक बोलने का स्टाइल है। पिछले बार भी जब प्रदेश में हमारे मद्यप्रदेश में चुना हुए थे तब भी उन्होंने एक, दो, तीन इस तरह से मतलब बात की थी। तो महालक्षमी योजना के तहरत, जो महिलाओं को रासी देना चाहा रहे है। उसको लेके वो बोलते है, वो उनका एक लहजा है। उसमें और कोई विसेश बात नहीं है। अच्छा वो इनका एक लहज़ा है और महालक्षमी यूजना में जिस तरह उस साले 8000 रुपे की एक धनरासी जो भारतिये गिरिणियों को महिलाओं को जो देना चाहते हैं उसके लिए उन्हें ने यूज किया है तो उस पे है अच्छा सर दो चुनाओ कि ये पांच चरणों क साथ फिर से सरकार बनाने जा रहे हैं और बीच में उनका ये मुद्दा थोड़ा गया है लेकिन फिर से उन्होंने इस बात को कहा है कि 400 सीटों के साथ हम सरकार बनाने जा रहे हैं क्या कहेंगे आप देखिए 400 सीटों का जो दावा करने वाली जो उनकी बात है मैं समझता भी एक जुमला ही थाबित होने वाली है क्योंकि अब चार जून में ज्यादा देरी नहीं है भारत की जंता अपना फैसला सुना चुकी है और ये पिछले बार से भी सीटे इनकी कमाने वाली ये मैं आपको बोल रहा हूं कोई 400 नहीं आ रही हैं जब जितने भी लोग हैं इ इनके कारणामों से नाखोस हैं ये लोगों को काम की बजाएं लोगों की धार्मिक भावनाओं के सहरे ये चुनाओं की वैतरणी पार करना चाह रहे थे मगर भारत का लोगतंत्र परिपक्व हो चुका है नोजवान बात को समझ चुका है इसलिए इनका कोई 400 का अकड़ा चुने नहीं जा रहे हैं आपने धर्म की बात की लेकिन मोदी जी ने अभी कुछ दिन पहले ही मुस्किल से दो या तीन दिन पहले उनने ये कहा था कि अपने पूरे जीवन में अपने पूरे जीवन में मैंने कभी हिंदो मुसलिम नहीं किया है और कभी ऐसा करता हूं तो लाइफ नहीं जिऊँगा सारजुनिक जीवन नहीं जिऊँगा क्या कहेंगे आप देखिए मोदी जी बहुत बड़े नेता हैं अब मगर बात की जहां तक बात अब चुकि आपने सवाल किया इसलिए मुझे बोलना पड़ेगा कि जितना भी इस देश के अंदर हिंदू मुस जैसे लोकतंत का प्रधान मंद्री रहा हो 10 साल प्रधान मंद्री की रूप में काम किया हो वो हर सभाओं में राम मंदिर की बात कर रहा है कि हमने मंदिर बनवा दिया कॉंग्रेस आएगी तो मंदिर को छटी पहँचा देगी मुसलमानों को आरक्षण देगी मेरे रहते में धार्मी का अधा यह सब क्या है यह बोलने की जो प्रत्यक्ष है उसको प्रमाण की जरुवत ही नहीं है इस देश के अंदर हिंदू-मुस्लिम जो फैलाया है केवल मोदी अमिश शाह और उनके जितने भी चेले चपाटे इवन प्रदेश और जिलास्तर के भी उनके जो चेले हैं वो ही फैलाते हैं उनका कहना है कि अगर कॉंग्रस सरकार आती है तो राम मंदिर पे ताला लग जाएगा आरक्षन खतम हो जाएगा आरक्षन जो है OBC से चीन कर मुसलिमों को दे दिया जागा ऐसा यह आरोप लगाते हैं इसलिए वो जनता से 400 स्रीट मांग रहे हैं कहीं न कहीं आपकी पार्ट राजिव जी की राजिव गांधी जब देश के प्रधान मंतरी थे तब राम जन भूमी का ताला खुलवाया गया था और उसके बाद लगातार उस दिसा में आगे बाद बढ़ी माननी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया उसके आधार पर देश की जनता के सहयोग से मंद है उसको कोई सरकार समविधान से परे जाकर उसके खिलाब काम नहीं कर सकती इसलिए यह बिलकुल एक जूट फैलाने की कोशिस हो कर रहे हैं क्योंकि हारी हुई बाजी उलड़ रहे हैं क्योंकि उनको मालूम है कि काम तो हमने किया नहीं है बस इसी के साहरे जो बोट मिल ज अमिश्या का कहना है कि पहले चरण के मतदान के बाद हमें लगा था कि साइद हम जो है पीछे हैं लेकिन जब आगे का चरण बीत रहा है तो हमें पता चल रहा है कि उनके इंडिया गडवंदन के जो लोग हैं ये मान के बैठे हुए हैं कि भाई सरकार मोदी जी की आने वाली है इसलिए वोट करने नहीं जा रहे हैं और इसलिए मतदान का प्रतिशत कम है देखिए उनकी अगर खुसपहमी है तो बनीर है कोई दिक्कत नहीं है पर वास्तों में पहले दो चरण में जरूर मैं समझता हूं कि उनको थोड़ा बहुत बढ़त मिली होगी परन्तु उसके बाद क्योंकि मैं लगातार उसके बाद के जो चरण हुए उनमें अपने जिले से हटके दूसरी जगह भी चुनाओ प्रचार में गया हूं अभी मैं राय बरेली में भी एक सब्ताथ था राहूल गांधी जी के चुनाओ में तो वहां हमने देखा कि वहां का चुनाओ जंत रहे हैं कि राहूल जी को वहां से हार का सामना करना पड़ेगा परन्तु मैं इस बात को आज दावे से कह सकता हूं अमेठी और राय बरेली और पूरे उत्तर प्रदेश में आजू-बाजू के छेतर में बहुत अच्छा प्रदर्शन इंडिया गडबंदन करने जा रहा है भाजबा के लोग कह रहे हैं कि राहूल गांधी अमेठी से वायनाट गये वायनाट से राय बरेली आये हैं और राय बरेली से सीधे इटली जाएंगे अब ये उनका कहना है, कह सकते हैं, वो तो कुछ भी बोल सकते हैं, वो तो बोलने के लिए कुछ भी बोल सकते हैं, मोदी जी खुद बढ़ोदरा से बनारा साय हैं और वहां से कहा जाएंगी, अब ये तो वह जाने हैं, तो इसलिए नेता को हर जगह चुनाव लडने की चुन मनीपूर में लेके महिलाणों महिला पहलवानों पर लेके कॉं doll ने लगतार हमला किया, पूरे पिछले पांच साल में, पिछले दस साल में महिलाओं कि किसी भी मुद्दे पे, भाजबा को लगतार घेरा, स्वाती मालिवाल के साथ कुछ होता है, कॉंगर्स पार्टी क्या कर रही है। उन्हों ने बोला कि मैं स्वाती मालिवाल के साथ हूँ, और जो भी महिला है, अगर उनके साथ गलत होता है, तो मैं हमेशा उनके तरफ रहती हूँ। सम्विधान बचाने की लड़ाई है, कॉंगर्स 1975 में आपात काल लगाती है, तो कैसे सम्विधान बचाने का दावा करेगी। देखिए, सम्विधान संसोधन से आसे ये है कि जो जनहतकारी मुद्दे हैं, या जो लोगों के हित के लिए कोई बात करनी है, तो सम्विधान में अमिटमेंट तो होता है। परन्तु जिस तरह से भाजपा के नेताओं ने, चाहे अनन्त हेगड़े हों, चाहे और भी जो नेता है भाजपा के, उन्होंने जो बयान बाजी की, कि हमको 400 सीटें इसली चाहिए, कि हमको सम्विधान में संसोधन करना है। तो सम्विधान के संसोधन का आशाई यह है, क्योंकि इनकी जो मानसिक्ता हमेशा जरही है, इवन अभी योगी जी की बायोग्राफी में और उनकी वेबसाइट में, जो उनकी जीवन के बारे में लिखा है, उन्होंने आरक्षण की प्रती जो अपनी धालना है, अभी जैर को इतनी बंफर मेजारिटी मिलती है, तो यह आरक्षण में संसोधन करके जो बहुजन लोग है, उनके अधिकारों में कटोती करेगी, आरक्षण को समाब्त करेगी, इसलिए इस बात की आसंका बल्वती हुई है, और इसलिए इसको बचाने का मामला राहुल गांधी और मानते हैं कि बाबा साब के संविधान की वज़े से ही हम सब को यह अधिकार मिला हुआ है, उसको हर कीमत में बनाए रखना हमारी सबकी जवाब दाई है, कॉंग्रेस भाजपा प्यारूप लगाती है कि असी करोड लोगों को जो है मुफ्त अनाज दिया, और कहीं न कहीं उ नाया, उन्हें काम नहीं दिया, राहुल गांदी हर रैली में कर रहे कि हम साड़े आठ जार रुपया देंगे, यह भत्ता रहेगा, यह भत्ता रहेगा, और महिलाओं को पूरे साल में एक लाख रुपया दिया जाएगा, तो फिर यह योजना उस योजना से कैसे अलग है देखिए वो जो योजना है, मुफ्त रासन वाली जो योजना है, वो भी फूट के अधिकार खाद सुरक्षा का जो कानून, कॉंग्रेस, यूपी ए टू में जो बना था, उसी के तहत वो खाद्यान भी वित्रित हो रहा है, और हमारे भारत की जो महिलाएं हैं, उनका जी सके, इसलिए योजना लांच की गई है, दोनों अलग अलग है, इसमें नगद रासी दी जानी है, उसमें अनाज दिया जा रहा है, तो भाई कहा जा रहा है कि एक तरह से उनको गरी बनाया गया है, उनको काम नहीं दिया गया है, तो यहां भी तो काम नहीं दिया जा रह हूँ गाओं में रहने वाले मजदूरों को किसानों के यहां साल भर में किया दो महीने काम मिल पाता ह। एक खरीब के सीजिएन में और एक रभी बाकी दस महें उनको काम नहीं मिलता था मगर नर। मन्रेगा के बनने के बाद उनको एक काम की गारेंटी दी गई और उसमें ये कहा गया उसको कानून वो कोई योजना केवल ऐसा नहीं कि योजना बना दी उसको संसद में अधिनियम के द्वारा इस्थापित किया गया है तो काम का अधिकार भी दिया जा रहा है ये अत्रिक्त है वो महलक्ष में अचाब पहले के चु मुहर लगेगी हाथ पे 24 अप्रेल को समाजिक नया समेलन होता है राजीव गांधी एलान करते हैं कि मैं जातिये जनगन्ना करवाओंगा ये मेरे जीवन का मिशन है तो पहले जात पिनपात पे और आज जातिये जनगन्ना की बात कर रहें क्या कहेंगे अपनी सुधा के हिस आप से चलते हैं इसको सुविधा नहीं क्या हुआ इस देश में OBC के आंदोलन ने जब से जोर पकड़ा और बहुजनों की मांग पढ़ी तो ये कई संग्रठनों के माध्यम से ये वाज आवाज बुलंद की गई है कि इस देश में जानवरों की गिंती हो जाती है पर OBC की की गिंती नहीं होती तो OBC की किंती से आव साइए कि जब तक जाती जंगरणा नहीं होगी तो सब की संख्या का पता नहीं लगेगा तो इसलिए इस मांग से सहमत होते हुए उन्होंने वादा किया है और मैं चाहता हूं कि ये जंगरणा होनी चाहिए चुनाओं के ठीक पहले कोई भी पार्टी हो, चाहे वो भाजपा हो, चाहे वो कॉंग्रेस हो, बाबा सहाब भीमराओं अमबेडकर को लेके, बुधम शर्नम गच्छामि की में आ जाती है, जो चुनाओं आते हैं, तो बाबा सहाब की याद सबको बहुत आती है, चुनाओं भी जाते हैं तो उस तरह से याद नहीं आती है जिस तरह से आनी चाहिए नहीं मैं ऐसा मानता हूँ कि कॉंग्रेस हमेशा से बाबा साहब के समविधान और बाबा साहब के प्रती सरद्धा का भाव रखती है और बाबा साहब हमारे देश ही नहीं पूरे विश्व के महान विद्वानों में से एक रहे हैं तो उनका सदैव सम्मान रहा है भारत भूमी और सदैव रहेगा बलकि मैं ये बोलता हूँ कि इस देश के प्रधान मंत्री जैसे उचे ओधे पे आदमी जब देश के 140 करूल की आबादी से बोलत साइकल है तो एक मोटर साइकल ले जा लेगी इसको मैं बचकाजी बात मानता हूँ अच्छा तो मतलब लेकिन जो मोदी जी कह रहे हैं कि भाई कॉंग्रेस का जो में फेश्टो है वो मुस्लिम लीक की या दिलाता है भैंशीने की बात तो उन्होंने कहीं है अभी उन्हें एक और चर्चा किया था कि वोट जिहाद कर रहे हैं ये लोग वोट जिहाद आपने सुना फरुखवाबाद में उनकी जो लड़की है तो उन्होंने कहा है कि हम वोट जिहाद के त्रू जो इस सरकार को हटा देंगे और इसी पर मोदीज ने कहा है कि कॉंग्रेस वी वोट पत्र में कही गई है हमारे नेताओं ने प्रेस कांफ्रेंस करके बड़ा इस पर prawn का घोसना पत्र वेबसाइट में अपलोड रहे है सब लोगों को बाटा गया है बड़े साप सब्दों, वहां कहीं भी इस तरह है कि कोई भी सब्दों का इस्तिमाल नहीं किया गया है सीधे सीधे कॉंग्रेस की जो गारंटी है उनके बारे में बात की गई है चाहे हमारी महलक्षमी योजना महिलाओं के लिए हमारे नौजवानों के लिए पहली नोकरी पकी उसकी बात की गई है किसानों के लिए MSP के कानून बनाने की बात की गई है और कर्ज माफी के लिए आयोग बनाने की बात की गई है. सरमिकों के लिए बात की गई है. मतलब यह तमाम जो वंचित वर्ग हैं और जो. जिनको जरूत है. उनकी बात की कि कोई मुस्लिम लीग की कोई बात नहीं कि अब यह तो चार जूम कोई पता लगेगा मगर फिर भी हम इतना बोह सकते हैं मैं मद्यप्रदेश की बात अगर करूं तो पिछले बार से बहतर रिजल्ट रहेंगे कॉंग्रेश के लिए पिछले बार हमारी उन्तीस में से केवल एक सीट आई थी मगर इस बार मुझे पूरी उम्मीद है क्योंकि मैं राजगल भी गया हूं और चत्तिसगल की भी राजगान गाउं सीट में गया हूं मद्यप्रदेश में कम से कम आठ से दस सीटें जीतने की उम्मीद है हम लोग लोग कॉंग्रेश के फिर से एक बार उसी सवाल पर आऊंगा कि 400 सीटों क कि जो जनता है वो मेरा परिवार है मेरे साथ है विपक्ष की लोग जो है वो समिधान ओर लेके आरक्षन को लेके भ्रांतिया फैला रहे हैं तो क्या खहेंगे लाज्टमा श्य में खाहूंगा कि वह चाहे ब्रहर परिवार ही होता है पर उनका ये कहना कि विपक्ष संभिधान बदलने की बात कर रहा है और लोगों के अधिकारों में ढाका डालने की बात कर रहा है मैं इस बयान का विरूत करता हूँ यहां पर वो गलग बयानी कर रहा है एक आखरी सवाल जनता तो जनता भगवान जगनात भी मोदी के भक्त हो चुके हैं क्या कहेंगे अब कल से आज तक तो बहुत कुछ कहा जा चुका है पहले एक फोटो वाइरल हुआ था जिसमें मोदी जी राम भगवान को उंगली पकड़ के ले जा रहे हैं अब दूसरा कल ह हो गया कि उन्होंने बोल दिया कि भगवान जगनात भी मोदी के भक्त हैं तो अब उनकी बुद्धी वोही जाने संबित पात्रा जैसे विद्वान विक्ती अगर इस तरह की बात कर रहे हैं तो मैं समझता हूं यह उचितर नहीं है हमारे आराज है उनका पूरा संबान हुआ है तो सर छठा चरण जो है वह आपको 25 मई को होने वाला है क्या कहेंगे आप सर उस पर हम सर क्या मैसेज देना चाहेंगे जनता को जनता से देश की जनता से मेरा यही आग्रह है कि जिस तरह से अभी तक के मदान में इंडिया गड़ बंधन को जनता ने अपना समर्थन दिया है तो आपने सुना मोहन जी को जो की MP के हैं कॉंगर्स कार करता है और कई मुद्धों पे उन्होंने बात की समिधान अरच्छन चुनाओ और हर तरह की मुद्धों पे अपनी राय रखी है आप क्या सोच रहे हैं आप अपनी राय कमेंड बॉक्स में जरूर बताएं कैमेरा में आशिश कशात रंजे कुमार जनहीत आवाज